तो मैं Realme C2 के RealmeUi के बेस्ड अपडेट के ऊपर बात करूंगा। बहुत सारे लोगों के कमेंट आए थे, यहाँ पढ़ सकते हैं। इन लोगों ने बोला है कि हमें RealmeUi update नहीं मिला है और कुछ लोगों ने बोला है कि RealmeUi update हमें मिलेगा ही नहीं, ऐसा कोई अपडेट आया ही नहीं है Realme C2 के अंदर। ऐसा बहुत सारे लोग समझते हैं और बहुत सारे लोगों ने यहाँ कमेंट भी किए हैं। कुछ लोग तो कमेंट में गाली भी बक के जाते हैं, बोलते हैं कि ये व्यक्ति चूतिया बनाता है कि RealmeUi update Realme C2 को मिलेगा ही नहीं, ऐसा कोई अपडेट बनाया ही नहीं गया है। सो यहाँ पर बेसिकली सारी डिटेल में बात होगी और वर्जन के ऊपर बात होगी, कलर OS के ऊपर बात होगी, कैसे इसको मैनुअल और OTA के थ्रू पा सकती हैं और कैसे इसको स्टेबलाइज कर सकते हैं, किस अपडेट का साइज़ वगैरह क्या हो, सारा कुछ डिटेल में बात होगी। इस वीडियो को आपको अंत तक देखना होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि ये वीडियो फेक नहीं है और कोई वीडियो इसमें फेक नहीं बनाता हूँ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। ये सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम जान लें, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हो update with Akash. So most welcome है आपका इस यूट्यूब चैनल में। आप ये वाली पोस्ट पढ़ सकते हो, यहाँ पर मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये आपकी फरवरी के मंथ में पोस्ट लिखी गई थी, इसी के अकॉर्डिंग हमें RealmeUi update देखने के लिए मिल रहा है, जिसका वर्जन है C.53, जो कि पहले रिलीज हुआ था ये वर्जन C.53। जिन लोगों को भी RealmeUi का अपडेट अभी तक मिला है, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं उनके कमेंट भी आए हैं। देखिए इन लोगों को RealmeUi update मिल चुका है, इनके कमेंट यहाँ आप पढ़ सकते हो। इन्होंने बोला है कि हमको RealmeUi तो मिला है लेकिन स्टेबल अपडेट नहीं मिला है। लेकिन कुछ लोगों को स्टेबल अपडेट मिल गया है और स्टेबल अपडेट का जो साइज़ है वो आपका 164 MB है। स्टेबल अपडेट का मतलब होता है कि हमें ट्रायल वर्जन में पहले RealmeUi update मिला है, RealmeUi जिसका वर्जन था C.3 यानी कि 53 वाला, और इसको हमें स्टेबलाइज करना बहुत ज़रूरी होता है। स्टेबल फॉर्म में उन्होंने रिलीज किया 164 MB में। इनके यानी कि जो RealmeUi के अंदर जो बग्स थे उनको फिक्स किया गया है, जो प्रॉब्लम्स थी उनको फिक्स किया गया है, हीटिंग और हैंगिंग की जैसी लैकिंग वगैरह प्रॉब्लम्स थी उनको इस अपडेट के अंदर फिक्स किया गया है। यहाँ पर आप इस पोस्ट में साफ साफ पढ़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा है, वहाँ से जाकर के इसको पढ़ सकते हो, रीड कर सकते हो। ये कब रिलीज हुई है और ये वाली पोस्ट कब लिखी गई है, सारा कुछ डिटेल में लिखा हुआ है। आपका जो RealmeUi का अपडेट था वो 2 GB से भी ज़्यादा है, 2 GB .1 का है, यानी कि 2 GB से भी ज़्यादा है, और उसको स्टेबल वर्जन में रिलीज किया गया है, उसके अंदर वर्जन चेंज नहीं किया गया है। उसको स्टेबलाइज करने के लिए 164 MB की फिर से एक नई अपडेट दी गई थी, जो मुझे तो मिल चुकी है, मैंने उसको स्टेबलाइज किया है, आप लोगों को भी मिल जाएगी। और यहाँ पर अगर आप इस पर विश्वास नहीं कर रहे हो कि ये RealmeUi का अपडेट मिला नहीं है, बहुत से लोग बोल रहे हैं, तो उनके लिए मैं अपने इस मोबाइल स्क्रीन पर एक अपने सब्सक्राइबर का वीडियो भी प्ले कर दूंगा। सो वो वो वीडियो आप देख लेना। ये वीडियो है गांधी त्यागी नाम के एक हमारे सब्सक्राइबर का, जिन्होंने हमारे साथ ये वीडियो Instagram पर या एक मैसेंजर के माध्यम से हमको उन्होंने शेयर किया था। सो दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो को आप देख पा रहे होगे, वो वीडियो था जो उनके गांधी त्यागी नाम का एक हमारा एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने भेजा था। उनका बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने हमें वीडियो भेजा और हमने इस वीडियो के माध्यम से सभी को बताना है। और बहुत से लोग हैं जो इनको RealmeUi का अपडेट मिल चुका है, अगर वो अपना वीडियो या अपनी एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ से जा कर के उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें जो हमारे इसी चैनल का ग्रुप है। और वहाँ से हमारे पास आप अपनी जो वीडियोस हैं, जो स्क्रीन की रिकॉर्डिंग करके अपना बता सकते हो कि हमें कौन सा अपडेट मिला है। जैसे अगर आपको RealmeUi का अपडेट मिल गया है और स्टेबल अपडेट नहीं मिला है तो आप वीडियो बनाकर मेरे साथ भेज सकते हो। और अगर उसमें हैंगिंग लैकिंग की कोई समस्या आ रही है उसको भी बता सकते हो स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ में। यदि आपको RealmeUi update नहीं मिला है, चाहते हो मिलना और अभी आपका करंट वर्जन है उसका स्क्रीन रिकॉर्डिंग चाहते हो करना, तो आप स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हो अपने नोटिफिकेशन डाउन करके। वहाँ पर एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आता है, उससे आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके और सेटिंग में जाके सॉफ्टवेयर अपडेट में जा करके करंट वर्जन को चेक करके पूरी स्क्रीन रिकॉर्ड करके और मेरे उस टेलीग्राम वाले चैनल पे भेज सकते हो। वहाँ से मैं उस वीडियो को डाउनलोड करके और उसको आपका इस वीडियो यानी कि आपका वीडियो इस वीडियो ऐसी वीडियोस में कहीं पर मैं आपको दिखा दूंगा और उसके बारे में डिटेल में बता भी दूंगा ये कौन से भाई ने मेरे साथ वीडियो शेयर किया है, इनको क्या समस्या आ रही थी और उससे तुम्हारी समस्या का समाधान भी हो जाएगा। यदि आपके फ़ोन के अंदर कोई हैंगिंग लैकिंग प्रॉब्लम आ रही है या फिर तुम्हें RealmeUi का अपडेट नहीं मिला है, अभी पुराने वर्जन में आपका जो फ़ोन है वो चल रहा है, तो उसके आधार पे आप मुझे भेजोगे, मैं उसी बेसिस पे तुम्हें ये बताऊंगा कि आपको RealmeUi update कब तक देखने के लिए मिलेगा। वैसे तो लास्ट अप्रैल तक सभी को RealmeUi provide करा दिया जाएगा, जो Realme C2 के यूज़र्स हैं उन सभी को। ये एक फिक्स डेट है, इसके अंतराल में हमें सभी को RealmeUi update देखने के लिए मिल जाएगा, जो भी वो भी आपका स्टेबल अपडेट में होगा शायद मेरे हिसाब से, क्योंकि जिन लोगों को Realme C2 के अंदर ट्रायल वर्जन में RealmeUi का अपडेट मिला था उनका सभी का स्टेबल कर दिया, यानी कि वो अब जो अपडेट देंगे जो कि आपके में वर्जन था अभी A.33 वाला या A.47 वाला या A.32 वाला अपडेट है, उसको अगर RealmeUi में बदला जाएगा तो वो एक स्टेबल वर्जन में दिया जाएगा आपको, यानी कि मॉडिफाई करके दिया जाएगा पूरा का पूरा, उसके अंदर कोई भी बग्स, हैंगिंग, लैकिंग प्रॉब्लम नहीं होंगी। अगर हमें स्टेबल वर्जन में और अपडेट मिलेगा नई सिक्योरिटी पैच के साथ में, जिनका RealmeUi पहले से मिल चुका है उन लोगों का जो अपडेट है उसको स्टेबलाइज किया जाएगा, फिर से दोबारा से नई सिक्योरिटी पैच ऐड किए जाएंगे, तो तुम्हें एक स्टेबल वर्जन का एक अपडेट देखने के लिए मिलेगा जिसमें आपके सिक्योरिटी पैचेस वगैरह चेंज होंगे। बहुत सारे लोग ये गलत फहमी में हैं, बहुत सारे लोग कमेंट भी कर लेते हैं गलत सलत से, ऐसे कमेंट नहीं करने चाहिए यार। बहुत सारे लोगों को अपडेट मिला है, मैं लाइव प्रूफ दिखाता हूं करके आपको देखा है आप लोगों ने, मैं ऐसे ही नहीं बोल देता हूं। यहाँ पर यूट्यूब पर बैठा हूं यार और मुझे देखें आपने, ये लगभग 7K होने वाले हैं मेरे सब्सक्राइबर, इतने लोग मुझे देखते हैं। क्या मैं यहाँ झूठ बोलूँगा, झूठ बोल के उनको गलत बताऊँगा क्या? ऐसा कुछ भी नहीं होता है। मैं गलत चीज़ों को प्रमोट नहीं करता हूँ, ना ही कोई मैं स्पॉन्सरशिप करता हूँ। अगर स्पॉन्सरशिप मैं जब भी करूँगा तब मैं रियल की चीज़ों की स्पॉन्सरशिप करूँगा, किसी की भी गलत चीज़ों का स्पॉन्सरशिप नहीं लूँगा दोस्तों, और ना ही करता हूँ मैं गलत चीज़ों को प्रमोट, मैं सही चीज़ों को ही बताता हूँ। सो RealmeUi update सभी को Realme C2 के अंदर देखने के लिए मिलेगा, लेकिन C1 में नहीं मिलेगा, ये फिक्स है। मैंने पहले ही बता दिया, Realme C1 में हमें कभी भी RealmeUi का अपडेट देखने के लिए नहीं मिलेगा, ना 2 में मिलेगा, ना Realme C1 में मिलेगा, ना Realme के 1 वाले सेट में मिलेगा। वही ओल्ड सेट है, उनमें कभी भी RealmeUi update नहीं मिलेगा देखने के लिए। आप लोग ये चीज़ गांठ बांध के सुन लें। और एक कमेंट किया था एक भाई ने कि Realme C1 पर एक वीडियो बनाओ, तो मैं Realme C1 पर एक वीडियो तो बनाऊंगा, सेपरेट वीडियो, उसकी अपडेट के रिगार्डिंग, जो भी अपडेट्स आगे आएंगी उनके रिगार्डिंग या आएंगी नहीं, उसकी सारी कुछ डिटेल में बताऊंगा। उसमें RealmeUi का फंडा भी बताऊंगा, क्यों नहीं मिल रहा है, क्या कारण है। सो वो भाई मुझसे कमेंट किया था, इस वजह से उसे बता दिया है कि RealmeUi के रिगार्डिंग उन्होंने कमेंट किया था, तो RealmeUi update Realme C1 को कभी भी देखने के लिए नहीं मिलेगा दोस्त। और उसके अलावा अगर आपका Realme C2 अगर चला रहे हो तो उसके लिए खुशखबरी है, Realme जो UI है उसका 1.0 वाला वर्जन हमें देखने के लिए हमारे Realme C1 में देखने को मिलेगा, जो कि हम यूज़ कर रहे हैं बहुत पहले से। बहुत सारे लोगों को ये मिल चुका है और वो यूज़ भी कर रहे हैं स्मूथली, और आपको भी मिल सकता है, लेकिन अभी वेट करना होगा हमें लास्ट अप्रैल तक का, ठीक है। सो स्टेबल फॉर्म में ये सभी को मिलेगा। ऐसे ब्लेम ना लगाया करें दोस्तों, और चीज़ों पर विश्वास करना सीखें, क्योंकि मैं यहाँ पर गलत चीज़ों को प्रमोट नहीं करता। सो गाइस बेसिकली इसी